बिना झारे बिना बेसन के आज मैं आपको मोतीचूर के बहुत ही स्वादिष्ट और झटपट बनने वाली recipe बनाना बताऊंगी, जिसे हर कोई एकदम आसानी से घर में ही बना सकता है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले लिया है चना दाल, और जिसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो करके रख दिया था। आप चाहे तो इसे रात भर के लिए भिगो करके भी रख सकते हैं। तो इस कप से मैंने एक कप चना दाल लिया था, जो फूल करके इसकी दुगनी क्वांटिटी में हो गई है। तो अब हम इसका सारा पानी छान करके निकाल लेंगे अच्छे से। तो देखिए मैंने सारा पानी इसका निकाल लिया है। मैं अब इसको आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ कि ये कितने अच्छे तरीके से फूल गई है और कितने आराम से ये टूट जा रही है। तो हमें बस ऐसा ही चाहिए। अब हम क्या करेंगे, इसको एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसका दरदरा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो मेरी जार बड़ी है और ये दाल मेरी थोड़ी सी ही है, तो ये एक बार में ही आराम से पिस जाएगी। तो देखिए मैंने दाल को दरदरा ही पीस लिया है। मैं इसका फाइन पेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, इस बात का आप ध्यान रखें। तो इसे मैंने एक बाउल में पलट लिया है। अब मैं इस तरीके से हाथों पर इसको गोल गोल शेप देते हुए फिर इसका चपटा आकार दे करके इसको चिकना करते हुए इस तरीके से रख देंगे। तो हमें इसको चिपटा करते हुए बनाना है। आप चाहे तो छोटी-छोटी एकदम पकौड़ी भी इसकी बना सकते हैं, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, पर इसको पतला पतला ही रखना है। अगर आप इसकी पकौड़ियाँ बनाएं तो उसको एकदम छोटा-छोटा करें ताकि ये अंदर तक एकदम अच्छे से क्रिस्प हो जाए। तो इसी तरीके से मैंने ये सारे टिक्कियों को बना लिया है। तो अब हम चलेंगे अपने गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने यहाँ पे घी गर्म होने के लिए रख दिया है। आप सरसों तेल का यूज़ बिल्कुल भी ना करें। तो थोड़ा सा बैटर मैंने डाल दिया इसमें, आप देख सकते हैं गैस की फ्लेम लो है क्योंकि ये तुरंत ऊपर नहीं आ रही है। तो इसी स्टेज पर हमें इसको डाल देना है। तो एक बार में जितना आ सके आप उतना ही इसमें डाल करके इसको फ्राई कर दीजिए। तो डालने के बाद इसे आधे मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद धीरे धीरे इसको कलछी से चलाते हुए थोड़ा सा इसको इसके तले से छुड़ा दीजिए और आराम से इसको ऊपर आने दीजिए। तो इसे हमें उलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। एकदम हमें इसको टाइट फ्राई नहीं करना है, बस इतना कि इसका कलर अच्छे से चेंज हो जाए और ये थोड़ी सी कड़क हो जाए, बस हमें इसको उतना ही फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं और इसी तरीके से है हम अपने सभी टिक्कियों को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अपने सभी टिक्कियों को फ्राई कर लिया है। अभी ये थोड़े गर्म है तो हम इनको रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो देखिए हमारी टिक्कियाँ ठंडी हो गई हैं। अब मैं इसको क्या करूँगी, इस तरीके से छोटे-छोटे पार्ट में के इसको तोड़ लूँगी और सभी टिक्कियों को इसी तरीके से हम तोड़ करके एक अलग बर्तन में रख लेंगे। तो मैंने सभी टिक्कियों को इस तरीके से तोड़ दिया है।
अब हम क्या करेंगे कि वापस एक मिक्सर का जार लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा करके इसको डाल करके हम पीसेंगे, क्योंकि हमें इसको एकदम दरदरा तैयार करना है, फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। तो देखिए हमने इस सारी चने दाल को इस तरीके से पीस लिया है। अब हम वापस चलते हैं अपने गैस की तरफ। तो गैस पर रख दिया है मैंने यहाँ पे कढ़ाई गर्म होने के लिए। कढ़ाई मेरी थोड़ी गर्म हो गई है। इसमें मैंने डाल दिया है एक कप चीनी, ये ग्राम से लगभग 200 ग्राम चीनी होंगे, और उसी कप से मैंने यहाँ पे आधा कप पानी ले लिया है। इसको हम थोड़ा सा चलाते हुए इस तरीके से, जब तक इसमें उबाल ना आए तब तक हमें इसको लगातार नहीं चलाना है, लेकिन बीच बीच में हमें इसको चलाते रहना है। तो देखिए इसमें से उबाल आना शुरू हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा कलर डाल दूँगी। तो कलर डालने के बाद इस तरीके से हमें इसको चला लेना है। वाह, देखिए कलर डालते ही ना कितना प्यारा कलर आया है इसका, है ना। तो इस तरीके से हमें इसको चलाते हुए इसकी एक चाशनी तैयार करनी है। तो देखिए चाशनी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब मैं इसमें छः से सात बूंद नींबू का रस डाल दूंगी और इसे भी हम इस तरीके से चला लेंगे। तो अब हम चेक करते हैं अपनी चाशनी कि हमारी चाशनी तैयार हो गई है कि नहीं। तो इस तरीके से आप दो उंगलियों के बीच में रख करके देख लीजिए, ये चिपचिपी होनी चाहिए और इसमें से कोई तार नहीं बनना चाहिए। तो हमें बस इतनी क्वांटिटी चाहिए और गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे। उसके बाद सभी दाल को जो हमने पीस के रखा था इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी दालों को। तो देखिए दाल में को इसमें डालते ही कितना प्यारा कलर आया है, लग रही है ना एकदम हलवाई स्टाइल। तो है ना कितना आसान बनाना इसको। तो हम सभी इसको मिक्स करने के बाद हम गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और हम इसे आधे से एक मिनट तक लगातार चलाएंगे और चलाने के बाद फिर हम गैस को बंद करके इसे आधे घंटे के लिए रख देंगे रेस्ट होने के लिए। तो आधे घंटे हो गए हैं, आप देख सकते हैं हमारी दाल कितनी अच्छे से इसने सारे रस को सोख लिया है। अब हम फटाफट से इनकी छोटी-छोटी मिठाइयाँ तैयार कर लेते हैं और कितना आसान है इसको बनाना। अगर आपको लगे कि ये थोड़ी ड्राई है, आपसे बन नहीं रही है, तो आप हाथों में थोड़ा सा पानी लगा करके इसको बांधेंगे तो एकदम चिकने तरीके से अच्छे से बन जाएगी। तो देखिए मैंने सारी मिठाइयों को बांध करके रेडी कर लिया है और देख करके कोई बता सकता है कि हमने इसे घर पर तैयार किया है। तो अब मैं इसको आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ कि देख सकते हैं आप अंदर से कितनी जूसी और एकदम दानेदार बन करके रेडी हुई है। तो है ना एकदम परफेक्ट तरीके की हमारी मोतीचूर की लड्डू। तो I hope friends आपको इस दिवाली ये मोतीचूर की लड्डू की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक शेयर, और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने की कंजूसी बिल्कुल भी ना करिएगा। तो हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।